नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Prithvi and I hope you are doing well. So आज का जो हमारा डिस्कशन होगा वो छोटा सा निक्का सा प्यारा सा डिस्कशन होगा, लेकिन जितना छोटा होगा उतना ही इम्पोर्टेंट है। अगर एग्जामिनर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है तो सबसे ज़्यादा संभावनाएं दो जगह से होती हैं क्वेश्चन पूछने की। पहला, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेताओं से कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का लखनऊ में जो है किसने नेतृत्व किया था, या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कानपुर में जो है किसने विद्रोह का नेतृत्व किया था। अगर वहाँ से एग्जामिनर क्वेश्चन नहीं पूछता तो उसके बाद जो संभावनाएं बढ़ती हैं वो बढ़ती हैं इतिहासकारों से कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को किसने जो है स्वतंत्रता संग्राम कहा था, या किस इतिहासकार ने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जो है सैनिक विद्रोह कहा था। तो आज का जो हमारा डिस्कशन होगा वो होगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित इतिहासकारों के विचारों पर। तो चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। बी डी सावरकर ये वही नेता हैं जिन्होंने जो है 1904 में एक क्रांतिकारी दल अभिनव भारत की स्थापना की थी। तो बी डी सावरकर ने 1909 में अपनी एक पुस्तक लिखी थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर, जिसका नाम था the Indian war of independence 1857। इसी में जो है बी डी सावरकर ने कहा था कि जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है वो भारत का स्वतंत्रता संग्राम थी। और एग्जाम में क्वेश्चन सीधा सीधा पूछा जाता है कि किसने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जो है प्रथम या स्वतंत्रता संग्राम का था, तो वी डी सावरकर ने। नेक्स्ट जो हमारे इतिहासकार हैं वो है S N Sen. S N Sen का जो एक इतिहासकार थे उन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर, जिसका सीधा सा नाम था 1857। 1857 इस बुक में जो है एस एन सेन ने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जो है स्वतंत्रता संग्राम मानने से मना कर दिया। इसके अलावा एक और जो इतिहासकार थे भारतीय, जिन्होंने जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को स्वतंत्रता संग्राम मानने से मना कर दिया था या राष्ट्रीय विद्रोह मानने से जो है मना कर दिया था, उनका नाम था अशोक मेहता। और जो अशोक मेहता थे उन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी थी द ग्रेट रिवेलियन. तो उसी बुक में जो है इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को राष्ट्रीय विद्रोह मानने से मना कर दिया था। अब आपसे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछेगा कि वह कौन सा इतिहासकार है जिसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जो है राष्ट्रीय विद्रोह मानने से मना कर दिया था, तो आंसर होगा अशोक मेहता। अगर आपसे क्वेश्चन इस तरह पूछा जाए कि वह कौन सा इतिहासकार है जिसने अपनी पुस्तक 1857 में जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को स्वतंत्रता संग्राम मानने से मना कर दिया था, तो उनका नाम होगा एस एन सेन। ठीक है, यहाँ पर कंफ्यूजन मत करना क्योंकि एस एन सेन ने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को स्वतंत्रता संग्राम मानने से मना किया था। ओके, और जो अशोक था, अशोक मेहता थे, ठीक है, शिलालेखों वाला अशोक नहीं, ठीक है, अशोक महान अशोक नहीं, ठीक है, अशोक मेहता जो थे उनकी जो पुस्तक थी ग्रेट रिवेलियन, उनमें उन्होंने जो है जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी उसे राष्ट्रीय विद्रोह, ठीक है, इन्होंने राष्ट्र स्वतंत्रता संग्राम मानने से मना किया था और अशोक मेहता ने राष्ट्रीय विद्रोह मानने से मना किया था। ओके, नेक्स्ट जो हमारे इतिहासकार हैं वो है ब्रिटेन के इतिहासकार बेंजामिन डिजराइली। ये जो है नॉवलिस्ट भी थे, मतलब नॉवल भी लिखा करते थे, इनके बहुत फेमस फेमस नॉवल भी हैं और ये ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं दो बार। तो इनके द्वारा एकमात्र ऐसे ब्रिटिश पर्सन थे जिन्होंने संसद, मतलब जो ऐसे एकमात्र ऐसे ब्रिटिश संसद के सदस्य थे जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर कहा था कि जो ये एक राष्ट्रीय विद्रोह था। सीधा सा क्वेश्चन पूछा जाता है कि वह कौन से ब्रिटिश इतिहासकार थे जिन्होंने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को राष्ट्रीय विद्रोह कहा था। तो एकमात्र बेंजामिन डिजराइली। बेंजामिन डिजराइली ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जो है राष्ट्रीय विद्रोह कहा था और ये एक ऐसे पर्सन हैं जो ब्रिटेन के दो बार प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। नेक्स्ट थे T R Holmes. T R Holmes ने अठारह सौ सतवंजा के विद्रोह को सभ्यता और बर्बरता के बीच की जंग कहा था। ओके, देखो गाइस, जितने भी मैं आपको ये जो इतिहासकार बता रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आपको इन्हीं में से मिल जाएंगे। ओके, जेम्स आउटरडम, नेक्स्ट हमारे जेम्स आउटरडम। जेम्स आउटरडम ने अठारह सौ सतवंजा के 1857 के रिवॉल्ट को जो है मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम बताया था। इनका मानना था जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी ये मुस्लिमों की के द्वारा जो षड्यंत्र रचा गया था उसका परिणाम था। नेक्स्ट जो हमारे इतिहासकार हैं वो है भारतीय इतिहासकार रमेश चंद्र मजूमदार। अगर आप शॉर्ट में इनका नाम जानते होंगे जैसे कि आर सी मजूमदार, बहुत फेमस इतिहासकार हैं। तो स्टार्टिंग में क्या हुआ कि जिनको जो सरकार के द्वारा ऑफर किया गया है कि आप अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर जो है रिसर्च कीजिए और हमें बताइए कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी क्या वो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था या वो जो है एक सैनिक विद्रोह था, वो आखिरकार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है थी क्या। तो इन्होंने क्या किया कि इन्होंने सरकार के उस ऑफर को ठुकरा दिया। इन्होंने कहा कि मैं जो खुद पर्सनली जो है इस पूरे मैटर पर जो है रिसर्च करूंगा और देखूंगा कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी वो आखिरकार है थी क्या। तो फिर इन्होंने द्वारा जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर जो एक पुस्तक लिखी जाती है the Sepoy Mutiny and the rebellion of 1857। तो इसी पुस्तक में इन्होंने कहा था कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है वो ना तो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम थी और ना ही यह प्रथम थी और ना ही यह राष्ट्रीय था। मतलब इन्होंने सीधा मना कर दिया कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है वो ना तो प्रथम थी और ना ही राष्ट्रीय थी और ना ही स्वतंत्रता संग्राम थी। अब आपसे एग्जाम में पता कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, सीधा वर्ड दिया जाएगा कि किस इतिहासकार ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में कहा था कि वो जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है ये ना तो प्रथम थी, ना ही राष्ट्रीय थी और ना ही स्वतंत्रता संग्राम थी। और आपका जो आंसर होगा वो रमेश चंद्र मजूमदार होगा। ठीक है, एक्चुअली में वहाँ पर कंफ्यूजन पता कहाँ होता है, बी डी सावरकर को लेकर होता है, क्योंकि बी डी सावरकर ने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जो है स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा दी थी और रमेश चंद्र मजूमदार, ये दोनों के नाम थोड़े मिलते जुलते लगते हैं मुझे। ठीक है, मुझे कन्फ्यूजन होता है, आपका पता नहीं। ठीक है, तो रमेश चंद्र मजूमदार ने जो इसे कहा था कि ना तो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है और ना ही ये राष्ट्रीय था, मतलब ये ना पूरे देश में फैला था और ना ही ये स्वतंत्रता संग्राम था। अब इन्होंने क्यों ये कहा था अब यही जाने। अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारे इतिहासकार हैं वो है sir Syed Ahmad Khan, more most most important.
ए, इनकी जो पुस्तक थी उनका नाम था An Essay on the Cause of the Indian Revolt. इस पुस्तक में इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में कहा था कि ये जो क्रांति थी एक सैनिक विद्रोह थी। मतलब इन्होंने कहा था कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी ये सैनिकों के द्वारा की गई थी, ये सैनिक विद्रोह था। और उसके बाद जो इनके, इनका जो फेवर करते हैं या इन्हीं की बातों को आगे जो रखते हैं वो है Lawrence and Seeley. Lawrence and Seeley भी जो है वो कहते हैं कि जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी वो एक सैनिक विद्रोह था। एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा अगर राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम से ना आए तो ये तो पूछा ही जाएगा कि किसने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को सैनिक विद्रोह कहा था, तो सर सैयद अहमद खां या लॉरेंस या सिले भी ऑप्शन में हो सकता है, तो इनको ध्यान में रखना आप। तो गाइस ये था हमारा एक छोटा सा टॉपिक। अब आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि अठारह सौ सत्तावन की का जो स्वतंत्रता, सॉरी अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी, क्या वो स्वतंत्रता संग्राम था या सैनिक विद्रोह था या प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था। अब आप कहोगे कि आप अपने व्यू रखिए, तो मेरे हिसाब से जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी वो स्वतंत्रता संग्राम तो थी, लेकिन पहले, पहली थी इस पर थोड़ा मैं डाउट हूँ, ठीक है, बट सैनिक विद्रोह तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन स्वतंत्रता संग्राम थी। अब इसका रीज़न पता क्या है, अगर आप एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को महा ब्रिटेन की महारानी के घोषणा पत्र को पढ़ोगे तो उन्होंने कहा था कि हम वादा करते हैं, मतलब भारतीयों के लिए जो है ये घोषणा पत्र जारी किया गया था, जिसके बाद जो है जो भारत में कंपनी का शासन समाप्त होता है, हो जाता है और भारत चल जाता है सीधा ब्रिटेन क्राउन के अधीन। तो इसमें उन्होंने कहा था कि हम वादा करते हैं कि आज के बाद आपके धर्म निजी मामलों में जो है कभी इंटरफेयर नहीं करेंगे। तो मतलब इससे हमें लगता है कि या इससे मुझे या हमें लगता है कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी वो स्वतंत्रता संग्राम थी। अगर ये धर्म से ना जुड़ा होता, अगर किसी निजी मुद्दों से ना जुड़ा होता, तो हम इसको जो है कहते हैं कि जो है सैनिक विद्रोह था। ओके, तो इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।